चवान साहब, आजाद मुक्त हो गई कॉंग्रेस, आज सवाल ये है कि जिस शक्स ने अपनी पूरी जंदगी कॉंग्रेस पाटी को थमा दी, खपा दी, उस शक्स पर सवाल खड़े कर रहे हैं आपके नेता, उनन चार सालों पर पानी फेर रहे हैं ये कहकर कि जी एने का तो दी एने ही मोडिफाई हो गया है, क्या है आपकी राया, आप लोग समकालीन है, आपने भी उनको करीब से देखा होगा, जाना होगा, आपको लगता है कि कॉंग्रेस पार्टी के लिए जो नोंने काम किया, वो खूना जितना पतला हो गया, कि वो दूसरी पार्टी के लिए लॉयल हो गया, या फिर आपको लगता है कि दिल तूटा, कुछ सवाल खड़े किये हैं, तो उनको सुनना चाहिए, पृत्वी राजी. कि हार हो रही है, क्या कॉंग्रेस में अंदुरुनी जन्त अंतर नहीं रहा है, क्या पिछले चोवी साल से कॉंग्रेस के समविधान के अनुसार कोई चुनाव नहीं हुआ है, वर्किंग कमिटी हो, चाए पार्लमेंटरी बोड़ों, चाए इलेक्शन कमिटी हो, सभी जगा नॉमिनेटेड लोग भर गए हैं, और नॉमिनेटेड लोग आप जानते हैं कि जो लोग, जो नेता उनको नॉमिनेट करते हैं, उसके खिलाफ कुछ बोल ली सकते हैं, कोई अलग राय नहीं दे सकते, जो नेता को जो अच्छा लगता है, उसी की बात करते हैं, और इसी कल् कॉंग्रेस पार्टी लगातार हार रही है इसलिए हमने गुजारिश की थी अगर राहूल गांदी अध्यक्षा बनना चाहे तो जरूर बने लेकिन अगर नहीं बनना चाहते हैं तो कॉंग्रेस के सविधान के अनुसार चुनाव किया जाए लेकिन तिपनी जो गुलाम नभी आजाद कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी के चुनेवे सदसे है लेकिन जब कलकत्ता में चुना हुआ जब तिरूपती में चुना हुआ गुलाम नभी आजाद ऑफिशिल पैनल के कैंडिड़ेट ना होते वे जीते लोगों ने उनको कॉंग्रेस कारी कहता है उनको जिताया है उसके बाद आपने चुना भी नहीं करा है पिछले चोबी साल से कॉंग्रेस के अंदरूनी चुना नहीं हुए हैं अब क्या कॉंग्रेस के अंदरूनी चुना हो इसकी मांग करना कोई भगावत है जो हमने पत्र लिखा था उसमें कोई भगावत की थी हम यहीं चाहते थे क कॉंग्रेस के लगातार हार हो रही है उसका कहीं विशलेशन होना चाहिए कहीं आत्म चिंतन होना चाहिए सोनिया गांदी ने उसके बाद हमसे बात की थी पाच घंटे अमरी चर्चा हुई उसमें उन्होंने स्विकार किया कि कॉंग्रेस के चुनाव अंदूरी चुनाव हों ते अच्छा जब केरला और असाम उगरा के चुना हुए थे सुनिया जी ने कमिटी बनाई जाच करने के लिए अश्रक चवान के नित्रतु में उस कमिटी के रिपोर्ट का क्या हुआ कोई चर्चा हुई उस पर कोई पब्लिक की गई उसके बाद यूपी पंजाब गोवा उ चुनाओं लेकिन सरकार नहीं बना सके कौन जमेंदार इसके लिए तबी हाली में महाराष्ट्र में विदान परिश्ट के चुनाओं में साथ कॉंग्रेस विधाय को नोए पैसे लेकर बीज़ेपी को वोट किया उसको कोई एक्शन देने वाला है कोई एक्शन होना है कि न बातों से ऐसा लग रहा है वरना पर प्रिथ्वी राजी अब ये इंटर्व्यू देखने के बाद तो सब बरस पड़ेंगे देखे मैंने कभी हम उसी पर काइम हैं हम यही कह रहें कि कॉंघर हम मोदी जी को तानाशाई होने का आरोप कर रहें क्या कॉंघ्रेस पर्टी जंतांत्रिक तरीके से आप चुनाओं के जिए राहुल गांदी अद्धिक्षा बनना चाहते तो कोई हर्जा नहीं है लेकिन आप चुनाओं के प्रक्रिय से करिया आप चुनाओं लड़िये और अद्धिक्षा हो यह आम बिल्कुल आपके साथ रहेंगे कौन नॉमिनेट करेगा आपने आपके बिना चुनाओं लड़िये प्रित्वी राजी यह तो फिर कल्पना की दुनिया है ना जिसमें आप जी रहे हैं आपको लगता है कॉंग्रेस पार्टी में कोई राहुल गांदी के खिलाफ सामने खड़ा होगा आपको लगता है कोई शक्स किसी का नाम आप बता दीजिए लेकिन हम कहा करें आरे मैंने आपको मैर्या बाथ आपने नहीं सुनी मैंने यही कहा है कि आप जनतांत्री तरीक्स साथ बंगी है हम आपके साथ हैं लेकिन चुनाव लड़िए आप भी नहीं लड़ेंगे बनने के लिए तैयार नहीं है उनको बहुत मेनाया जा रहा है तो कोई और चुनाव लोग तंतरी तरीके से चुनाव कराई है अगर सुनिया गांधी खुद लड़ना चाहती है वो 1998 में चुनाव लड़के आई थी बनी थे अधिक से फिर बहुत कुछी की बात है उनने बहु कोई राहूल गांधी कह रहे हैं कि हमारे फैमिली से कोई भी नहीं होगा तो क्या फिर हम चुनाव नहीं करा हैं प्रित्वी राज जी यहां पर देखिए दो मामले हैं जो आपस में मिक्स हो रहे हैं थोड़ा सा और क्लारिटी समझने के लिए आपसे अगला सवाल कर रही ह आप कह रहे हैं कि राहूल गांधी को अगर बनना है प्रेजिदेंट तो वो बने लोगतांत्रिक तरीके से बने इलेक्शन लड़े चुनाव लड़े लेकिन चुनाव तो तब होगा ना अगर सामने कोई और भी खड़ा होगा वरना तो वही सर्वो परी हैं यहां तक कह द दिखाएगा कि वो राहूल गांधी को चुनाव में लोगतांत्रिक तरीके से ही सही पार्टी के अंदर ही प्रेजिदेंट इलेक्शन में सामने खड़ा होकर दिखाएगा एक नेता देखें यह कहां कह रहे कि कौन खड़ा रहे और कौन नहीं खड़ा रहे गा नेकिन चुनाव कराई यह अब रावज गांधी चुनाव लड़ना चाते ऻड़े लड़े कौन मना कर रहा है आचा उनके खिलाफ लड़े गा नहीं लड़े अलग बात है उस समय देखा प्रतिशाट वोट में लेकिन चुनाव तो नहीं लेला था केसरी जी के खिलाफ श्ताया शेयरत परवार जी और राजिश पहलेट जी चुनाव लेला था एक स्टेट्मेंट तो किया थे कि ठीक है हम चुनाव लढ़ेंगे करके बात यह है कोई खड़ा रहता है या बिना वि है भूजुदा दौर कुछ और है आज यह बताया जाता है यह समझाया जाता है यह पट्टी पढ़ाई जाती है कि गांधी परिवार नहीं तो कॉंग्रस बिखर जाएगे गांधी परिवार नहीं तो फिर पूरी की पूरी पार्टी में ऐसा अलग-अलग तरीके से सब पुलिटिकल पांत्री का अपना समीधान होता है जिसे इलेक्षन चुनावय के पास रजिस्टर किया जाता है और पुलिटिकल पार्टी जनतांत्री तरीके से चले ऐसी अपेक्षा समीधान निर्माताउनी की थी